नाज़रीन, आज मैंने सोचा कि थोड़ा सा मैं हिसाब किताब लगाऊं। काफ़ी लोग कहते हैं कि बिलाल Canada क्यों जा रहे हो, वहाँ तो इतनी इन्फ्लेशन आई हुई है, इतनी महंगाई हुई हुई है, रेंट्स इतने ज़्यादा हैं, कुछ बचता नहीं है। तो मैं हिसाब लगा रहा था कि Pakistan का क्या हाल है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मतलब मेरे थर्टी थाउजेंड रुपीज़ पाकिस्तानी में सिर्फ बिल्स अदा होते हैं और हमारी सिर्फ दो बंदों की फैमिली है, यानी आप समझ लें कि दो छोटी बच्चियां हैं तो खुद से तो वो कोई लाइट्स ऑन ऑफ वगैरह नहीं करती, हम ही सारा कुछ मैनेज करते हैं। सबसे पहले आपने शुरू करना है पानी से। पानी का बिल आता है दो हज़ार रुपया मंथली, जो सप्लाई का पानी आता है। बिजली का बिल सर्दियों में क्योंकि कोई एसी नहीं चल रहा, हम तो बिजली के हीटर्स इस्तेमाल नहीं करते, तो हमारा तीन हज़ार रुपया बिजली का बिल आ रहा है, क्योंकि थोड़े बहुत ब्लोअर्स चलते हैं, बाकी मोटर और वॉशिंग मशीन एटसेट्रा। ये हो गए पाँच हज़ार रुपये। उसके बाद इंटरनेट का बिल, नया टेल का इंटरनेट का जो हमने पैकेज लिया हुआ है, two thousand two hundred and sixty eight rupees हमारा मंथली इंटरनेट का बिल आता है। ये बन गए आपके सात हज़ार दो सौ अड़सठ रुपये। उसके बाद गैस का बिल हमारा दस हज़ार से भी तजावुज़ करता है, क्योंकि हमारे महीने के सर्दियों में पांच सिलेंडर्स इस्तेमाल होते हैं और एक एक सिलेंडर अट्ठाईस अट्ठाईस सौ रुपये का है। एक सिलेंडर होता है तकरीबन ग्यारह के जी उसमें गैस होती है। बहरहाल आप इसको दस हज़ार रुपया भी लगा लें, हालांकि होता इससे कुछ बढ़ के है। तो ये बन गए सत्रह हज़ार दो सौ अड़सठ रुपये। उसके बाद पेट्रोल का हमारा एक्सपेंस रफली एट थाउजेंड रुपीज मंथली होता है, वैसे इससे ज्यादा ही होता है लेकिन आप एट ही लगा लें। तो ये हमारा हो गया twenty five thousand two hundred and sixty eight rupees. और उसके बाद सिक्योरिटी, मतलब जो कचरा और सिक्योरिटी के चार्जेस हैं वो वन थाउजेंड रुपीज है, तो ये हो गई twenty six thousand two hundred and sixty eight rupees. यानी छब्बीस हजार रुपया हमारा खाली पानी, बिजली, इंटरनेट, गैस, पेट्रोल और सिक्योरिटी में लग रहा है। अब अगर आप इसमें माहाना बच्चों के दूध का खर्चा ऐड कर दें तो बाआसानी छह हजार रुपया वो है हमारा। मतलब ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड में आप सिक्स ऐड करें, थर्टी टू थाउजेंड ये हो गया। अभी मैंने ना तो रेंट डाला है, खैर मैं तो माशाल्लाह अपने घर में रहता हूँ, लेकिन अगर आप Pakistan में इस वक्त किसी भी डिसेंट सोसाइटी या सेक्टर में पांच मरले का पोर्शन भी रेंट पर लेते हैं तो बाईस हजार रुपया लाजमी आपको पे करना पड़ेगा। तो बत्तीस में आप बाईस ऐड कर लें तो ये बन गया fifty four thousand two hundred and sixty eight rupees. और अभी मैंने ग्रोसरी तो शामिल ही नहीं की। अब फिर ये थोड़ा सा सब्जेक्टिव हो जाएगा because varies from family to family. हमारी तो माशाल्लाह काफ़ी लटरन पटरन किस्म की चीज़ें होती हैं जिसमें चीज़, शहद, कॉफ़ी एटसेट्रा काफ़ी एक्सपेंसिव भी चीज़ें आती हैं। लेकिन अगर आप एक एवरेज हाउस होल्ड, मतलब जो हमारी फैमिली का साइज है जिसमें दो अडल्ट्स हैं और दो बच्चे हैं, तो ग्रोसरी जिसमें आप चिकन भी शामिल करें, मीट भी शामिल करें, फिश भी शामिल करें, ब्रेड्स, उसके अलावा सारे मसाला जात, विनेगर, शहद, कॉफ़ी, चाय, दूध, सारा कुछ आप दूध, I mean जो चाय का दूध है, दूसरा तो मैंने सेपरेटली कैलकुलेट किया था, तो कम अज कम तीस हजार रुपया ग्रोसरी का लगता ही लगता है। तो 54 में आप 30 ऐड करें, this makes 84,268 rupees. 84,000 में खाली रेंट और ग्रोसरी हुई और बाकी सब के सब समझ लें कि वो अखराजात हैं जिनसे आप जान छुड़वा ही नहीं सकते। आप बहुत पेट काटेंगे तो ग्रोसरी में थोड़ा सा आप बचा लेंगे, तो अगर आपका 84,268 बन रहा है तो मे बी आप बहुत सेव कर करके 75,268 करवा लेंगे। मतलब अभी से कुछ चार पांच साल कबल अगर किसी की तनख्वाह सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज होती थी तो समझा जाता था कि बहुत ही अच्छी तनख्वाह है और इसमें तो वारे न्यारे होते होंगे। लेकिन आज मैंने आपको ये एस्टिमेट करके बताया कि अगर आपका Pakistan में अपना घर नहीं है, विंटर सीजन है, खाली दो अडल्ट्स और दो बच्चों की जो फैमिली है आपकी, उसको भी 84,268 रुपीज में सिर्फ और सिर्फ बेसिक्स होंगी, ना इसमें कोई होटलिंग इंक्लूडेड है, ना इसमें कोई बाहर आने जाने का खर्चा इंक्लूडेड है, ना इसमें कोई पार्क वगैरह इंक्लूडेड है, इसमें कोई भी रिक्रिएशन शामिल नहीं है। अभी तो मैंने बच्चों के स्कूल की फीस शामिल नहीं की, अभी मैं जोहा की ही स्कूल की फीस आप ले लें तो तकरीबन दस हजार रुपया वो बन जाता है। Zoha is in the junior Montessori, मतलब जो सबसे छोटा बेसिक सेक्शन होता है उसमें भी जोहा है, तो आप उसके स्कूल की फीस को भी ऐड कर लें तो ये बन जाता है ninety four thousand two hundred sixty eight rupees. और 94,268 में कोई पार्क्स इंक्लूडेड नहीं है, कोई रेस्टोरेंट्स इंक्लूडेड नहीं है, कोई रिक्रिएशन शामिल नहीं है। बस हम ज़रूरत के तहत बाहर निकले, सौदा सलफ लिया, वापस आए। मैं ये नहीं कह रहा कि हम ऐसे करते हैं, लेकिन मैं आपको एक बिल्कुल बुनियादी करके बता रहा हूँ कि Pakistan में किस कदर महंगाई हो गई है कि पचानवे हजार रुपए में आपके सिर्फ दो अडल्ट्स और दो पांच साल से कम उम्र बच्चों की फैमिली चल रही है, जिसमें सिर्फ एक बच्ची स्कूल गोइंग है। तो आप सोचें कि समर सीजन में क्या होता होगा जब एसी चलते हैं, जब बिजली का धड़ाधड़ बिल भरना पड़ता है। बिजली का bill varies from fifteen thousand to twenty five thousand rupees, हमारा इवन मैं खुद भरता रहा हूँ। तो आप सोचें अभी जब छोटी बच्ची भी स्कूल जाने लग पड़ेगी और इसमें आप थोड़ी सी रेस्टोरेंट्स इंक्लूड कर ले, थोड़ा पार्क लेकर जाना, because even अगर आप पार्क भी लेकर जाते हैं, जॉयलैंड तक भी अपने बच्चे को लेकर जाते हैं, तो वहां पर अब ये सिस्टम बना दिया कि एक एक कार्ड इशू करते हैं, वो कार्ड आपको खरीदना पड़ता है। जैसे साढ़े सात सौ रुपये आपने उसमें लोड करवा लिया, अब वो अनलिमिटेड बच्चा तीन चार घंटे उसमें अंदर खेल कूद सकता है, उसके बाद वो खत्म हो गया। तो मतलब आप इस तरह के महीने में दो दफा तो लेकर जाओगे ही ना, मतलब आप कम से कम भी अगर आप करोगे अपने बच्चों के लिए इतना तो आप करेंगे कि दो दफा उनको पार्क ले जाएं। तो आप सोचें कि लाख रुपया Pakistan में आजकल चार बंदों की फैमिली को ऐसे पूरा होता है कि बस बिल्कुल बेसिक बेसिक टोटल टोटल पूरा, जिसमें चार बंदे भी आप समझ लें कि दो ही बंदे हैं, बाकी दो तो छोटे बच्चे हैं, उनके अपने अभी कोई उन्होंने जंक फूड के लिए किसी चीज के लिए पैसे नहीं मांगे।
तो Pakistan में इस हद तक महंगाई होती जा रही है कि अगर किसी की बहुत डिसेंट इनकम भी है, मतलब कि समझ लें सिक्स फिगर्स में इनकम है, एक लाख रुपया भी है, तो वो भी बिल्कुल बुनियादी ही अखराजात पूरे कर रहा है, बिल्कुल कुछ बचा नहीं पा रहा। और अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स नहीं हासिल करते, प्राइवेट सेक्टर में है। जी तो नाजरीन, असर की नमाज का वक्त हो गया था तो मैं नमाज पढ़ने चला गया था। तो बात मैं ये आपसे कर रहा था कि आप सोचें कि जो मैंने आपको एक्सपेंसेस बताए हैं अभी तक उसमें कपड़ों के बिल्कुल अखराजात शामिल नहीं हैं। ठीक है, हमने हर महीने तो कपड़े नहीं लेने होते, लेकिन साल में कम से कम एक बार सर्दियों के, एक बार गर्मियों के तो गरीब से गरीब फैमिली भी कपड़े लेती ही है। अगर आप आजकल अच्छे कपड़े, क्योंकि ब्रांड्स पर भी जब सेल्स लगती हैं तो बहुत मुनासिब दामों पर, पर कपड़े मिल जाते हैं, लेकिन छोटे बच्चे के भी, मतलब एक साल से कम उम्र बच्चे के भी कपड़े आप लेने जाएं तो एक जोड़ा आपको पंद्रह सौ रुपए से कम में नहीं मिलता। हजार से पंद्रह सौ अगर आप किसी रेडी पर भी लेने चले जाएंगे वहां पर भी आपको सात आठ सौ रुपए का जोड़ा मिलेगा, लेकिन उसकी क्वालिटी वो नहीं होगी जो ब्रांडेड अच्छे कपड़े की होगी, और वो आपको पंद्रह सौ रुपए तक मिल जाएगा। मतलब अगर कीमत कम होती है तो क्वालिटी भी कम होती है, कपड़े की लाइफ भी कम होती है। तो उस हिसाब से आप लगा लें कि चार बंदों की फैमिली को, दोनों बच्चों को कितने कपड़े चाहिए, आदमी को कितने कपड़े चाहिए, खातून खाना को कितने कपड़े चाहिए, सर्दियों के, गर्मियों के, सारा सम अप आप करें तो खवातीन का तो एक एक जो थ्री पीस स्टिच्ड सूट होता है लगभग छह हजार से सात हजार रुपए में आता है, और उसमें भी बिल्कुल अभी एम्ब्रॉयडरी नहीं हुई होती। एम्ब्रॉयडरी वाला अगर आप ले लें तो आठ से नौ हजार आप अपने जहन में रखें। तो आप साल के चार सर्दियों के चार गर्मियों के ही जोड़े आप लगा लें, गर्मियों के थोड़े सस्ते आप कर लें चलें, तो आपके पचास से साठ हजार रुपया ये खाली खातून खाना के एक साल के कपड़ों का खर्चा हो गया, और उसमें आया क्या, सिर्फ सात से आठ जोड़े। तो आप सोच लें कि किस कदर एक्सपेंसिव हो गया है Pakistan में रहना। अभी मैंने इसमें कोई हॉस्पिटल एक्सपेंसेस शामिल नहीं किए, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में भी आप चले जाएं तो आपको दवाइयां तो खुद ही से खरीदनी ही पड़ती हैं। हमेशा आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में नहीं जाते, समटाइम्स आपको इमरजेंसी में हेल्थ केयर की जरूरत होती है तो आप किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में भी जा सकते हैं। तो आप कंटिजेंसी के तौर पर हजार रुपए माहाना हेल्थ केयर की मद में ही डाल दें। तो ऑल फैक्टर्स कंसिडर्ड, Pakistan में एक चार बंदों की फैमिली जिसमें दो बच्चियां पांच साल से कम उम्र की हैं और डिसाइड करने वाले या खर्चा करने वाले अफराद महज दो ही हैं, जो दो एडल्ट्स हैं, तो बाआसानी एक लाख चालीस हजार से एक लाख साठ हजार तक खर्चा आ जाता है। इसमें अभी कोई बचत नहीं है। मतलब अगर इस वक्त Pakistan में किसी बंदे की डेढ़ लाख रुपया भी माहाना तनख्वाह है और वो शादीशुदा है, उसके दो बच्चे हैं, तो समझ लें कि उसकी जीरो बचत है, मतलब कि बचत बिल्कुल निल है। फिर Pakistan में अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में काम नहीं करते, तो आपको पास कोई ओल्ड एज बेनिफिट्स नहीं है। आप बूढ़े भी हो जाएंगे तो एंड तक आपको अपने बिल्स पे करने की परेशानी खुद ही उठानी है, अपना खाना पीना, आपकी दवाइयाँ, इलाज मुआवजा सब कुछ आपको खुद ही करना है। तो कोई ओल्ड एज बेनिफिट्स भी नहीं है। उसके बाद पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम में अभी तो मैंने आपको बताया कि दस हजार रुपया जोहा की मंथली एक्सपेंसेस जा रहे हैं स्कूल की मद में, और वो सिर्फ जूनियर मोंटेसरी में है। क्या होगा जब वो हायर क्लासेस में जाएगी, क्या होगा जब वो मैट्रिक में जाएगी, फिर एफएससी और उसके बाद कॉलेज यूनिवर्सिटी की तो फीसों की आप बात ही ना करें कि Pakistan में पढ़ाई इतनी एक्सपेंसिव हो गई है कि एक मिडिल क्लास फैमिली भी अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाती। बच्चे खुद साथ में कोई जॉब्स वगैरह करना शुरू करते हैं, कितने ही बच्चे तो ऑनलाइन कमा रहे हैं तो उनकी फीसें पूरी होती हैं, लेकिन वो डिग्रीज हासिल करने के बाद बहुत से बच्चे हैं जिनको जॉब्स ही नहीं मिलती। जॉब्स उन्हीं को मिलती हैं इवन पाकिस्तानी डिग्री की बेसिस पर भी, जिनमें से मेजोरिटी मुल्क से बाहर चली जाती है। अभी मैं अपने ही बात करूं तो मेरे साथ के जितने इंजीनियर्स थे, हमारे बैच के जितने इंजीनियर्स थे, आटे में नमक के बराबर Pakistan रह गए हैं, बाकी सब बाहर हैं। कोई दुबई में है तो कोई मस्कत कतर, तो कोई सऊदी अरब में है, कोई Canada में है, कोई यूएस में है, कोई ऑस्ट्रेलिया में है, तो कोई यूके में है। Pakistan में समझ लें कि 15% रह गए होंगे जो मेरे साथ के बैच के ग्रेजुएट हुए थे, वो Pakistan में काम कर रहे हैं। तो फिर आप ही बताएं, क्या सेंस नहीं बनती Pakistan से Canada मूव करने की कि वहां पर हेल्थ केयर भी फ्री होगा, वहां पर बच्चों की एजुकेशन भी फ्री होगी, वहां पर ओल्ड एज बेनिफिट्स भी मिलेंगे, वहां पर आपको जब आप रिटायर हो जाएंगे पेंशन भी मिलेगी, आप एक हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जिएंगे। ठीक है कि Canada बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव हो चुका है, लेकिन वहां कमाया भी बहुत जा सकता है। फिर एक वीडियो बनाऊंगा डिटेल से जिसमें Canada में कौन सा काम करके कितने पैसे बनाए जा सके उसके बारे में आपको बताऊंगा, और बहुत कुछ तो आपको खास तौर पे तब बताऊंगा जब इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ हम लोग Pakistan से Canada मूव हो जाएंगे। वहां पर आप बिजनेस करके कैसे पैसे कमा सकते हैं, कितने कमा सकते हैं, जॉब्स करके क्या हिसाब किताब होता है, हर चीज आपको बताने वाला हूँ।
नाज़रीन, देखा आपने हिसाब किताब वाली वीडियो। अभी ये जो मैंने वीडियो चढ़ाई थी ये मैंने जनवरी में चढ़ाई थी और उस वक्त तो फिर भी अभी के मुकाबले में हालात काफ़ी बेहतर थे Pakistan में। अब तो पर यूनिट प्राइस भी बहुत ज़्यादा हो गई है, बिजली की किराए भी बहुत बढ़ गए हैं, बेरोज़गारी और भी बढ़ गई है। कितने ही लोग हैं जो रवां साल के पहले छः महीने में Pakistan को छोड़कर बाहर जा चुके हैं और उनमें एक बड़ी तादाद बिजनेसमैन तबके की है जिनके बाहर मूव हो जाने की वजह से बिजनेसेस अफेक्ट हुए हैं और एक एक बिजनेस बंद होने की वजह से कितने ही लोग बेरोज़गार हुए हैं। तो कहने का मकसद ये है कि अगर आप बाहर निकल सकें, कुछ कर सकें तो ज़रूर करें, लेकिन अगर आप नहीं निकल सकते तो मेरी दुआएं आपके साथ हैं। कोशिश करते रहें, आप लोगों ने हिम्मत नहीं हारनी। Canada चले जाएं, दुनिया भर में कहीं भी चले जाएं, यहाँ पर भी रिज़्क अल्लाह ताला देता है और Pakistan में भी आपको रिज़्क देगा। लेकिन ये हकीकत है कि अब हमें खाली ये सोच कर के बी पाकिस्तानी स्टे इन Pakistan, इससे बढ़कर अपने लिए कुछ सोचना होगा हालातों वाक़यात को मद्देनज़र रखते हुए।
अगर आपको मौका मिलता है बाहर आने का तो by all means do come. और मुझे यहाँ पर आकर बहुत खुशी महसूस हो रही है। मैं अपने आप को बहुत प्रिविलेज्ड और ब्लेस्ड महसूस करता हूँ कि अल्लाह ताला ने ये फ़ज़ल किया है कि हमें यहाँ डायरेक्ट PR पर आने का मौका दिया है। कैसे हम PR पर आए और आप भी कैसे जॉब सर्च कर सकते हैं Canada के लिए, Canada की resume क्या होती है, इन सारी चीज़ों के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो मैंने अभी बहुत सी वीडियोस बनाई हैं। इसके अलावा अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो अपना WhatsApp नंबर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, feel free to contact me. थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन I will get back to you. With this positive note आपसे इजाज़त लेता हूँ। See you in the next video. अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।